हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हाइकॉम सोलुशन पर दोस्तो आज मैं आपके सामने एक ऐसी एक साइज लेकर आया हूँ जो हकलाहट को ठीक करने वाली सभी एक साइज, सभी योगस्णों का एक इक कंपलीट पैकेज है यह एक ऐसी exercise है मात एक exercise को रोज करने से ही आपकी हकलाहट हमेशा के लिए पूरी तरह से ठीक हो जाती है दोस्तो उस exercise या उस technique का नाम है Andrew Bell technique या exercise अभी मैं आपको Andrew Bell technique को करके दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो को पूरा देखना, skip मत करना क्योंकि अगर आपने वीडियो skip कर दी तो आपके exercise समझ में नहीं आएगी जिससे आपको profit बहुत कम होगा आप इस तरह से बैठ जाएंगे, आपके दौनों हाथ आपकी कमार पर होने चाहिए कमार बिल्कुल सीधी, बैठने के लिए आप कोई stool या कोई chair ले सकते हैं मैं आपास stool नहीं तश्ली में अपने chair ले लिए, stool ज्यादा comfortable रहेगा exercise करने के लिए आपको एक sentence याद करना है, in this word I am an important person इस word को आपको exercise के थरो, breathing exercise के थरो repeat करना है अपने अंदर सांस भर कर आपको देखिए कैसे यह word आपको sentence यूज़ करना है important के आप तीन पार्ट करेंगे important, important को आपको एक साथ नहीं, तीन बार में repeat थिरी पोल में बोलना है in this word I am an important person in this, in or this आपको up down in this, starting with दो वर्ड आपको up down करने है बाकि बीच के वर्ड आपको left right करने है और लाश्का, son, वो भी up down करना है in this word I am an important person starting के first and second word up down बीच के वर्ड लेफ राइट लाश्का जो person का वर्ड है लाश्का asho and son वो up down करना है आपका face बिल्कु सीधा इतना left right starting up बहुत कम करेंगे अपके जो गर्दन है गर्दन आपको कम मूव करनी है वरना आपका सिर्द जो है गर्दन दर्द करेगी तो जितना कम करेंगे अपना starting अच्छा रहेगा थोड़ा हल्का हल्का मूव करना सिर्फ हल्का हल्का मूव करना है जब आप इस sentence को बोलते हैं तो आपको आपकी voice थोड़ी loud होई चाहिए और आपका mouth पूरा आपको mouth पूरा stress करना है in this मतला आपको जब यह sentence बोलना है आपको अपने पूरे mouth को stress करते हुए पूरा mouth open करते हुए बोलना है देखे कैसे करते हैं मैं आपको एक वारा दिखाए ताम करके जब पहले आप नीचे जाएंगे सांस निकालते हुए आप नीचे जाएंगे और गहरी सांस भड़ते हुए हलकी हलकी इसमें लब स्लोली स्लोली आप उपर आएंगे देखे कैसे करते हैं स्लोलते हैं करते हैं इन थिवार यंवां आप श्याओाँ हर आबंगी अपर आप देखे इंड़डल आएंगल आप बूसक Bluetooth Bluetooth проблем sous suppos आपत आप उर्ड़च करते हैं सांस निकालते हुए नीची गए थोड़ा नीचे थोड़ा रुखे एक सेकंड दो सेकंड फिर आप स्लोल सोली अपने अंदर सांस जितनी घहरी सांस भूसकते हैं आपको उतनी सांस भरके ऊपर धीदर आना उपर आकर आपको बिल्गुष सीधा होकर कमर सीधी या तो आपकी सांस आपके पेट में हो या आपकी सांस आपके चेश्ट में हो होल्ड करने बाद कुछ सेकंड दो तीन चार पांस सेकंड होल्ड करेंगे इसमें आपको स्टार्टिंग में चक्क्रे भी आ सकते हैं आपको गर्दें भी दर्स कर सकती हैं लेकिन आपको continue access करनी है तो सांस हो करने के बाद आपको वही इन दिस दो वर्ड अप डाउन बिस का सेंटेंस लेफ्ट राइट लास का सन इंपोर्टेंट पर्शन का पर्शन का सन अप डाउन करना है ठीक है चलो मैं एक वार आपको मैं पूरी एक्साइज दिखायता हूं करके कि कैसे करनी है पूरी आपको एक जिस चरोड़ का सुट अन दिस वर्ड आपको शोड़ना मैं एक यापको भी अप्सका तार्ट वर्ड़की जसे है मैं एक वार्ड वर्ड नापको प्सक्त्त प्धाय। को सम… जब जभी एक जितना आप नीचे जाएंगे उतनीब प्रॉफिट मिलेगा जुखते हुए आपको जुकसकते मैक सुर्म पूरी सांस को बाढ बढ लिकाल हुब जब ऊपर आए स्लोल सूल लिया को हो को सांस अपने अंदर लेने हैं जितना हो सकते मÈक्सिमम आपको अपने सांस अंदर लेनी है ऊपर आके 5 सेटेडाग और होल करना है , इस तरह सा होल करना है फिर के टार First वे अपधाउण की इसको ड़वड लाइफट प्लाइट लाश का वत औरさん सब्सक्राइब निकालते हुए नीचे जाएंगे जितना जुक सकते हुए उपर आएंगे जितनी सांस अपने अंदर ले सकते हैं उतनी सांस अपने अंदर भरेंगे उपर आके फिर से होड करना सब्सक्राइब करेंगे तो इस तरह से आपको मिनिममम रोज आपको 30 मेटी एक्साइश करनी है देजरे चक्कर आएंगे आपके गर्दन भी दर्द करेंगी मैं स्टियंग में आप इस सुलो रखें गर्दन को जयादा न करेंगे तो आपका दर्द कम होगा जैसी आप जीदेई सीख जाएंगे तो आप आप जयादा िुष ज्यादा मुब कर सकते आ हैं लेकिन Il parece छ बस्लित आप फिर्दन को हलके आपक ज़् granir को करेंगे जिसे स आप बोलतों एक्साइज करेंगे आपकी जो वुकल कोड़ है यह वाइबरेट करेगी आपकी बोलने की स्पीड वो किलियर होगी आपकी स्पीड कंटीनु बनेगी और आपका जो बीथ है बीथ भी आपको मिल रहा है आपके माइंड में आपकी बीथ जा रही है आपके माइं करेंगे तब भी आपको प्रॉफिस्ट होगा क्योंकि यह तुरह स्लो काम करती है आप 10-15 एक महिना कंट्यूनिक एक्साइज को करके बताइए कितना फायद हुआ और दोस्तों इसमें से कुछ लोग जो आप इस वीडियो देख रहे हैं कुछ लोग पहले से इस एक्साइज क कर रहे होंगे तो किर्पिया आप बताइए नीचे कमेंट में लिखके कि आपको कितना अभी तक फायदा हुआ और क्या-क्या फायदा हुआ क्या यह जो टेक्निक है वह कागा है या नहीं है मैंने इसको किया था मुझे तो बहुत फायदा हुआ मेरे फ्रेंड भी करतन को में लिखकर देखक पर पिक रेखकर था मिलना पड़ता करता हुआ मैं तो लेकिन में कंट्यूनि करता हूं तो आप आज से ही इसक्साइस को करना सो कर देजी है सुवाय अर्ली मोर्निंग में करना एकसाइस जलदी उठी है नहीं दोंकर या फिल वैसे ही कर सकते हैं आप र ले लिया या 15 मेंट के बीच में आप एक ले सकते हैं ठीक दोबाव कर सकते हैं स्टाइट में फिर बोला हूँ चक्कर आएगा सिर्दर्द होगा आपकी गरदन दर्द करेगी यदि आपको ने चक्कर ज्यादा आता है तो आप ऐसे लेड़ याएंगे क्योंकि कभी कभी क्या होता आपको चक्कर आ रहा और आप ऐसे ही है तो आप घिल जाएंगे दो ठीक है चकर तब आएगा जो आपने आपने सांस भनने के बाद जादा होड़ करते हैं तो शुरू में आ आप जिसे आपने सांस ली आपने इनहील किया आप ऐसे बैठे तो जा तो दोस्तो यदि आप हमारे चैनल पर नहीं है और आप अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों पर चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों एक बात रहेगी कि जब आप सेंटेंस को बोलेंगे तो आपको सांस को एकसेल करते हुए बोलना है यह नहीं मतल साइंटेंस बोलना है कि ये बीच में बताना भूल किया था दिके अशे इन दिस वर्ड आई एं एं इंपोर्ट एंपोर्ट एंपोर्शन दोस्तों आज की वीडियो यहीं स्लावत करते हैं जय हें जय भारत